हेलो फेंड्स फ्लिफ कार्ट से हमारा बोट लूनर कनेक्ट एस स्मार्ट वाच आ चुका है आज हम इसी का अन्बॉक्सिंग करेंगे और फिर इसके सारे फीचर्स को देखेंगे और रिव्यू करेंगे तो बॉक्स हमारा कुछ इस तरह से दिखता है फ्रंट साइड में स्मार्ट वाच की फोटो लगी है और इसके बैक साइड में इसके कुछ मैन फीचर्स लिखे हुए हैं इसमें 100 प्लस इस्पोर्ट्स मोड है क्लाउड कस्टम वाच फेश हैं इसके अलाबा हार्ट ट्रेट, एस्पी ओटू, स्ट्रेस मॉनिटरिंग यह ब्लुटूथ कॉलिंग हमें इसमें मिल जाएं, 700 निट ब्रैटनेस वाला यह स्मार्ट वाच है, आगे वीडियो में इसके सारे फीजर्स को हम चेक करने वाले हैं, बॉटम साइड में इसकी प्रैसिंग 9999 लिखी है, लेकिन मैंने इसे फ्लिप कार्ट पे 2200 में लिया है, फ्लिप कार्ट की आनलाइन लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जहां से आप इसे परचेज कर सकते हैं, इस साइड में बोट की ब्रैंडिंग की वी है, और अब हम इसके मैन बॉक्स को उपेन करते हैं, और अंदर से स्मार्ट वाच निकालते हैं, बॉक्स उप अपको मिल जाएगा, मेटालिक बेल्ट में लॉकिंग सिस्टम मैगनेट वाला है, जो कि मुझे काफी पसंद आया, हम एक बार देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्यक्या हमें मिल जाते हैं, तो बॉक्स के अंदर से हमें कुछ यूजर मैनुवल गाइड मिल जाते है और इसके अलावा कुछ stickers हमें देखने को मिलते हैं और यह है charging cable जिसके एक side magnetic है तो पुल मिला के इतने सारे समान हमें box के अंदर से देखने को मिलते हैं तो आएए देखते हैं इसके features को sticker को वाज से निकाल लेते हैं और अब हम इसे on करेंगे आउन होते ही boat की branding आती है और एक QR code आता है इस QR code को scan करके हम अपने mobile में boat app डाउनलोड करेंगे mobile में app डाउनलोड हो चुका है और उसके बाद हम इसके lunar connect ace वालेफ वाच को select करते हैं इस एप में फिर Bluetooth की जरिये हम mobile और अपने smart watch को connect करते हैं यहां पर हमारा mobile और smart watch pairing में आ चुका है pairing होने के बाद हम अपने smart watch को अपने mobile app के जरिए पुरी तरह से control कर सकते हैं तो अभी हम यहां पर इसके watch face को change कर रहे हैं तो एप में बहुत सारे watch face हमें देखने को मिलते हैं हम यहां पर यह वाला watch face अभी select किये और इसे फिर upload किये और थोड़ी दे के बाद same watch face हमारे smart watch के उपर आ जाएगा आप अपने पसंद के अनुशार अलग लग watch face select करके इसे upload कर सकते हैं यह 1.43 inch diameter वाला watch है और आपके hand में काफी अच्छे लगेंगे चाहे आप गल पहने या बवाई दोनों के हाथों में यह काफी अच्छे लगते हैं वाच के पिछले वाले हिसे में sensors लगे हुए हैं और साथ ही यह एक magnetic charger है और हम यहां पर कुछ इस तरीके से इसे लगा के इस smart watch को charge कर सकते हैं तो आएए अब इसके हम features को देख लें जब हम घरी को ऊपर से नीचे swipe करते हैं तो हमें यहां पर तरह तरह का option देखने को मिलते हैं brightness का options है हम अपने watch के brightness को घटा बढ़ा सकते हैं time out 10-30 seconds तक हम इसे fix कर सकते हैं इसके अलाबा watch face इसमें कुछ inbuilt दिये हैं इसे हम अप select करके अपने watch के ऊपर लगा सकते हैं और इसके अलाबा always on का भी इसमें features हैं जब हम उपर से नीचे swipe करते हैं तो हमाई कितने calorie burn हुए हैं कितने steps हम चले हैं इतना heart rate है SPO2 क्या है यह सभी जानकारी हमें यहां पर देखने को मिलते हैं और साथ में weather की जानकारी और अपने music control करने के लिए भी option हमें यहां देखने को मिल जाता है लेप्ट की और swipe करने से notification का option मिलता है और right side में सारे apps के line से details मिल जाते हैं जिसे हम इस तरह से rotate करके उपर नीचे देख सकते हैं हमें यहां पर flashlight का भी options मिल जाता है फिर इसके अलाबा alarm का options हैं टाइमर के options हैं stop watch है इसके अलाबा find my phone का भी options हमें मिलते हैं जिसे की आप अपने mobile को ring करके ढूंड सकते हैं चलिए अब हम इसके bluetooth calling वाले features को भी एक बार देख लें जब हम उबर से swipe करते हैं तो हमें calling वाली features यहां देखने को मिलती है यहां पर हम direct dial करके भी phone लगा सकते हैं वैसे इसमें 10 storage 10 contact storage हम कर सकते हैं phone calling की facility definitely आपको अच्छी मिलेगी वाइस विर्गल clear आती है तो यह था हमारा पूट lunar connected smart watch जो कि आपके हांथों में काफी सांदार लगेगा और इसके सारी features को आप बहुत enjoy करोगे वीडियो पसंद आये तो like और share जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को भी subscribe जरूर करें Thank you झाल